News18 India.
हमारे इस खास सेगमेंट एक्सप्लेनर में आपका बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिवानी पांडे। एक्सप्लेनर में हम बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों की और अंतर्राष्ट्रीय मुद्दों में आज जिक्र होगा तालिबान का। तालिबान का जिक्र क्यों जरूरी है, पहले आप ये समझिए। तालिबान में बीते सोमवार को एक बैठक होती है। इस बैठक में 10 देशों को निमंत्रण जाता है। इन 10 देशों में एक देश भारत भी था। भारत भी वहां पर गया, बैठक में शामिल हुआ। भारत के अलावा पाकिस्तान के भी प्रतिनिधि इस बैठक का हिस्सा बने। अब विशेषज्ञ ये मानते हैं कि तालिबान एक प्रयास कर रहा है पाकिस्तान को संदेश देने की भारत के जरिए, क्योंकि भारत का वहां जोरदार स्वागत होता है और बढ़ चढ़कर इस बात को तालिबान की ओर से बार-बार बताया भी जाता है कि इस बैठक में खुद भारत ने हिस्सा लिया। ऐसा आखिर क्यों हो रहा है और भारत के जरिए आखिर तालिबान पाकिस्तान को क्या संदेश देने वाला है, ये तो हम समझेंगे। लेकिन आखिर ये जो विवाद है और संदेश देने की जो प्रोसेस है आखिर क्यों हुई, क्यों वो संदेश देना चाहता है, पहले ये समझिए। इसके लिए हमें थोड़ा सा इतिहास में जाना पड़ेगा। थोड़ा पीछे जाते हैं, कुछ साल पहले जब तालिबान सत्ता में आए थे। तालिबान जब सत्ता में आते हैं उसके बाद पाकिस्तान को ऐसा लगता है कि अब भारत के मुद्दों में दखल देने के लिए अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसको एक दोस्त मिल गया है, एक साथी मिल गया है। लेकिन धीरे-धीरे दोनों की दूरियां बढ़ने लगती हैं। एक खास वजह दोनों के बीच ये है कि डूरंड लाइन खींची हुई है। डूरंड लाइन वो बॉर्डर लाइन है, वो फेंसिंग लाइन है जो डिवाइड करती है अफगानिस्तान और पाकिस्तान को। लेकिन तालिबान जब से सत्ता में आए वो ये कहते हैं कि वो इस लाइन को नहीं मानते क्योंकि अंग्रेजों के समय में बनी हुई थी। लेकिन पाकिस्तान कहता है कि वो इस लाइन को मानता है। कई बार दोनों की ओर से गोलीबारी भी हुई। दूसरा जो कारण है टीटीपी, tehreek e taliban pakistan, ये ऐसा संगठन है जिसका झुकाव तालिबान की ओर है और पाकिस्तान इस पर बार-बार आरोप लगाता है कि उसके नागरिकों की हत्या करने के लिए, वहां पर आतंकवादी गतिविधियां बढ़ाने के लिए टीटीपी जिम्मेदार है, जिसको सहयोग है तालिबान का। तो ये दो कारण हैं जिनकी वजह से ठनी हुई है इस वक्त पाकिस्तान और तालिबान के बीच में। और यही कारण है कि तालिबान अब पाकिस्तान को संकेत दे रहा है कि वो भारत का साथ लेगा अगर उसको जरूरत पड़ी, और भारत उसको साथ देगा भी। ये उसकी ओर से एक संकेत देने का प्रयास है पाकिस्तान को, क्योंकि पाकिस्तान के साथ उसका ऑलरेडी एक बॉर्डर डिस्प्यूट चल रहा है। ये जो बैठक हुई थी ये क्षेत्रीय सहयोग को बढ़ाने के लिए ही हुई थी। इसमें भारत के साथ कजाकिस्तान, तुर्की, Russia, China, Iran, Pakistan, Uzbekistan और तुर्कमेनिस्तान, इंडोनेशिया और किर्गिस्तान भी शामिल हुए थे। हालांकि भारत की ओर से तालिबान की सरकार को कोई मान्यता नहीं दी गई है, लेकिन भारत की ओर से ये जरूर दबाव बनाने का प्रयास है कि वहां पर सभी दलों को मिलाकर एक सरकार बनाई जाए जिसको कि मान्यता दी जा सके। तो ऐसे में वहां पर तमाम तरीके की चीजें चल रही हैं। हो सकता है आने वाले वक्त में एक ऐसी सरकार हो जिसको तमाम देश मान्यता दे दें। और ये जो सम्मेलन हुआ था इसमें तालिबान के विदेश मंत्री आमिर खान मुत्ताकी ने अपना संबोधन दिया। उस वक्त भी उन्होंने भारत का जिक्र किया और अफगानिस्तान के विदेश मंत्रालय के जो उप प्रवक्ता थे हाफिज जिया अहमद, उन्होंने भी भारतीय प्रतिनिधि के इस बैठक में शामिल होने पर अपनी बात कही थी और ये कहा था कि भारत अफगानिस्तान पर होने वाले पहलू में पूरी लगन से शामिल होता है। तो बैठक में भारत की ओर से काबुल में स्थित दूतावास में जो तैनात अधिकारी हैं उनको भेजा गया था, क्योंकि वहां पर कोई दूतावास तो है लेकिन दूतावास में फिलहाल एक टेक्निकल टीम ही बैठती है और वहां जो अधिकारी उस वक्त मौजूद थे वही इस बैठक में शामिल हुए, क्योंकि कोई आधिकारिक एम्बेसडर अभी तक घोषित वहां नहीं किया गया जो तालिबान में हो, क्योंकि तालिबान की सरकार को ही अभी मान्यता नहीं मिली है। और ये ऐसे वक्त पर होता है जब यूएई में भारतीय दूतावास की ओर से कार्यक्रम करवाया जाता है रिपब्लिक डे के अवसर पर, गणतंत्र दिवस के समारोह में, और उस वक्त उस समारोह में, उस कार्यक्रम में भारत की ओर से तालिबान के जो एम्बेसडर थे, जो राजनयिक थे, उनको निमंत्रण भी भेजा जाता है। तो ये ऐसे वक्त पर तारीफ हुई है भारत की, जो कि पाकिस्तान को संदेश देने का प्रयास है तालिबान की ओर से कि अगर जरूरत पड़ी तो वो भारत की तरफ भी अपना रुख मोड़ सकता है। तो आपका क्या कहना है इस पर, आप कमेंट सेक्शन के जरिए जरूर बताइए।